नमस्कार फ्रेंड, YouTube channel में आपका स्वागत है। मैं हूं Indrabhushan Kumar. जैसे कि आपको थंबनेल देखकर पता चल गया होगा कि आज का वीडियो किस टॉपिक पे होने वाले हैं। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे अगर आपके पास csc नहीं है तो आप आधार सेंटर कैसे ओपन करेंगे, इसमें आपके पास क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रहना चाहिए और इसमें आपके पास क्या क्या डिवाइस रहना चाहिए, इन सभी के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। तो चलिएगा इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह का वीडियो मिलते रहे। तो सबसे पहले आप लोग जान लीजिए, अगर आप लोग आधार सेंटर ओपन करना चाहते हैं तो आपको क्या क्या डिवाइस लगेंगे। तो डिवाइस में आपके पास लैपटॉप होना ही चाहिए, एक आपको प्रिंटर होना चाहिए, उसके बाद आपके पास ये बायोमेट्रिक का डिवाइस होना चाहिए जिससे आपको न्यू आधार कार्ड बनाने में मदद करेगी। अगर आप लोग न्यू आधार कार्ड बनाएंगे तो आपको ये फिंगर रखने की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद आपको कैमरा होना चाहिए, वेब कैमरा। अगर आप आधार सेंटर ओपन करेंगे और आधार में जो भी फोटो लगेंगे वो आप वेब कैमरा से ही लेंगे, ठीक है। उसके बाद आपके पास आई स्कैनर होना चाहिए जिससे आंख का स्कैन किया जाता है, ये भी आपके पास होना चाहिए। अगर ये रहेंगे तो ही आप आधार सेंटर ओपन कर सकते हैं और न्यू आधार कार्ड बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपको एक बात ध्यान में रखना है कि आपको इसमें से कोई भी डिवाइस नहीं लेना है। पहले जब आपका आधार सेंटर का आईडी मिल जाते हैं और आधार सेंटर अप्रूव आपको मिल जाते हैं, उसके बाद ही आप लोग ये सब डिवाइस लेंगे, वरना पहले ये डिवाइस नहीं लेंगे क्योंकि इसका कॉस्ट बहुत ही ज़्यादा है। अगर इसके बारे में फुली डिटेल्स चाहते हैं तो आप लोग इस वीडियो के नीचे में कमेंट करेंगे, इसके बारे में हम पूरी डिटेल्स में बता देंगे। तो चलिए आप जान लेते हैं कि इसमें आपको डॉक्यूमेंट्स क्या क्या होना चाहिए। डॉक्यूमेंट्स में आपको E A request form for operator supervisor association, ठीक है, तो ये फॉर्म आपको फिल करना होगा। जो भी इसमें लिखा हुआ है सारा फॉर्म फिल आपको करना होगा, इसमें जो भी लिखा हुआ है वो भर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे आधार केंद्र हेतु वेरीफायर का अनापत्ति प्रमाण पत्र, ये है एनओसी, ठीक है, तो ये एनओसी आपको स्कूल से या बैंक से लेना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे आधार नामांकन केंद्र, ये फॉर्म भरना होगा। यहाँ पे आप लोग तारीख वगैरह लिख देंगे, यहाँ पे सारा कुछ आप लोग भर देंगे। अगर ये सब फॉर्म भरने के लिए आपको नहीं होता है तो आप लोग कहेंगे तो हम इस पर भी एक वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो ये फॉर्म आप लोग भर लेंगे, ये तीनों फॉर्म, ठीक है। इतना डॉक्यूमेंट्स अगर आपके पास है तो आप आधार सेंटर ओपन कर सकते हैं। तो चलिए हम आगे आपको बताते हैं कि और इसमें आपको कैसे अप्लाई करना है और कैसे आपको आधार सेंटर ओपन करना है। तो सबसे पहले आपको इस साइट को ओपन कर लेना है। इस साइट का लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, जहां से आप लोग डायरेक्ट इस लिंक पर क्लिक करके इस साइट पर आ सकते हैं। ये साइड में आधार सेंटर जो ओपन होगा वो सिर्फ मध्य प्रदेश का होगा, ठीक है, एमपी का। अगर आप लोग किसी अदर स्टेट से है तो आप लोग इस वीडियो के नीचे में कमेंट करेंगे कि आप कौन सा स्टेट से है, उस पर मैं फुली वीडियो बनाऊंगा और आपको बताऊंगा कि उस स्टेट में कैसे आपको आधार सेंटर मिलेंगे। और आप लोग हमें इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पे ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो चलिए आप बताता हूँ कि आपको कैसे अप्लाई करना है अगर आप लोग एमपी से हैं तो। तो सबसे पहले आप लोग इस साइट को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आपको नीचे में एक आधार का ऑप्शन मिलेंगे, तो सिंपली आपको आधार पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग आधार पे क्लिक करेंगे तो ये साइड इस तरह से ओपन हो जाएंगे और आपको नीचे में देखेंगे तो आपको आधार सेंटर रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिल जाएंगे। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। जिस जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का इसमें इंटरफेस देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे है आधार सेंटर रजिस्ट्रेशन।
तो यहाँ पे आपको सबसे पहले मोबाइल नंबर भरना होगा, उसके बाद आपको यहाँ पे ईमेल आईडी भरना होगा, उसके बाद आपको कैप्चा यहाँ पे फिल करना होगा। तो हम यहाँ पे मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी भर दिए हैं, उसके बाद हम कैप्चा कोड फिल कर लेते हैं, उसके बाद हम सबमिट कर देंगे। तो यहाँ पे सारा कुछ हम फिल कर लिए हैं, उसके बाद हमको सबमिट कर देना है। तो चलिए हम सबमिट कर देते हैं। सबमिट करते ही मेरे मोबाइल पे एक ओटीपी सेंड कर दिए गए हैं, वो ओटीपी आपको फिल करना होगा। तो आप लोग के मोबाइल में जो भी ओटीपी आते हैं वो ओटीपी यहाँ पे फिल कर लेंगे। तो यहाँ से देखिए हमने अपना ओटीपी फिल कर लिया है, उसके बाद हम वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक कर लिए हैं। जैसे हम लोग वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का इसमें डैशबोर्ड दिखाई देंगे। तो अब आपको यहाँ पे क्या करना होगा, तो यहाँ पे है आधार सेंटर रिक्वेस्ट, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करते हैं तो आपको कुछ इस तरह का इसमें इंटरफेस देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रहेंगे इसके बारे में पहले आप लोग जान लीजिए। यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं कि आपके पास कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए जिसके लिए आप आधार सेंटर ओपन कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको NSEIT का सर्टिफिकेट होना चाहिए, आधार कार्ड का जो हम सुपरवाइजर ऑपरेटर आईडी बताए थे, जिसका लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से उस वीडियो को देखकर आप लोग इस सर्टिफिकेट को प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपके पास एक स्कैन कॉपी ई आधार कार्ड का होना चाहिए, मतलब आधार कार्ड होना चाहिए। उसके बाद आपको वेरीफाई नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपको एनओसी गवर्नमेंट परमिशन होना चाहिए। उसके बाद सामान network connectivity available to centre location, इसका मतलब ये हो गया कि आपके लोकेशन में ये आधार सेंटर अवेलेबल होना चाहिए, ठीक है। ये सब सर्टिफिकेट आप लोग कैसे प्राप्त करेंगे, तो ये देखिए यहाँ पे sample format of supervisor cons form, ये फॉर्म भरना होगा। उसके बाद आपको ये ऑब्जेक्ट सर्टिफिकेट मिल जाएंगे जो यहाँ पे बता रहे हैं ऑब्जेक्ट सर्टिफिकेट, ठीक है। इस फॉर्म को भर के आप एनओसी प्राप्त कर सकते हैं। ये एनओसी जो गवर्नमेंट का है ये प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पे तीनों फॉर्म है, ये फॉर्म भरना होगा। इसका हम पहले ही बता दिए कि ये फॉर्म को कैसे भरना है, तीनों फॉर्म को, ठीक है। तो इसमें सिर्फ आपके पास आधार कार्ड और पैन कार्ड है तो आप लोग आधार सेंटर ओपन कर सकते हैं। तो हम अभी एमपी से नहीं है तो हम लोग इसमें रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाएंगे। अगर आप लोग एमपी से है तो आप लोग डायरेक्ट इसमें रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। उसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना होता है। तो जैसे आप लोग इसको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे फुल नेम भरना होगा, ठीक है। उसके बाद NSEIT का सर्टिफिकेट नंबर भरना होगा। यहाँ से आप लोग जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे, फादर्स का नाम भरेंगे, आपका क्वालिफिकेशन क्या है वो भरेंगे, आपका मोबाइल ऑटोमेटिक फिल रहेंगे। आपको यहाँ पे फोटो ऑफ सुपरवाइजर, तो आप अपना यहाँ पे फोटो अटैच कर देंगे। यहाँ पे ईमेल आईडी रहेंगे ही, एड्रेस आपको भरना होगा। इनरोलमेंट सेंटर ये आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा कौन सा इसमें लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद सेंटर का डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद उसके बाद आपको एरिया सेलेक्ट करना होगा, आप रूरल से है या उर्बन से है। और आप लोग यहाँ पे लेटीट्यूड और लॉन्गिट्यूड भर ले, जो कि हम पहले वीडियो में बता दिए हैं कि आपको लेटीट्यूड और लॉन्गिट्यूड कैसे निकालना है। आपको पिन कोड भरना होगा, यहाँ से सेंटर का एड्रेस भरना होगा जहाँ आप लोग आधार सेंटर ओपन करेंगे। ये सभी फिल करने के बाद आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का ऑप्शन आते हैं, तो आप लोग को पीछे में जो डॉक्यूमेंट्स बताएं वो डॉक्यूमेंट्स आप लोग अपलोड कर देंगे। उसके बाद चेक एंड प्रिंट, ये इसके बाद आपको प्रिंट कर लेना है और आपको आधार सेंटर वेरीफाई करके ओपन कर दिए जाते हैं। तो इस तरह से आप एमपी में आधार सेंटर ओपन कर सकते हैं।